हेलो फ्रेंड्स, जोहार आप सभी को मेरा। आज हम लोग बनाएंगे shaamkanasta जो झटपट बनकर तैयार हो जाता है। इसकी प्रिपरेशन में थोड़ी टाइम तो लगती है, बट ये खाने में बहुत ही मज़ेदार होता है। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। यहाँ मैंने 200 ग्राम channa लिया हुआ है। इसे रात भर मैंने भिगो के रखा था और ये अच्छी तरह से फूल चुका है, ये आप देख सकते हैं। चने का पानी हम अलग कर लेंगे और इसे 2-3 बार हम अच्छी तरह से वॉश कर लेंगे। एक प्रेशर कुकर लेंगे, इसमें मैं अपने चने को डाल दिया है। इसमें थोड़ा सा पानी डालूंगी और उतना पानी डालना है जिससे channa हमारा अच्छी तरह से पक जाए। अब मैं इसमें डालूंगी 1 चम्मच नमक। आप अपने स्वाद अनुसार इसमें नमक डाल सकते हैं। 1 चम्मच हल्दी। प्रेशर कुकर का ढक्कन बंद कर लेते हैं। फ्रेंड्स, इस चने को हमें लो मीडियम फ्लेम में 5 से 6 सीटी आने तक पकाना है। तो चलिए गैस ऑन करके इस प्रेशर कुकर को गैस पे लगा देते हैं। यहाँ 6 सीटी हमारी पूरी हो चुकी है। अब चने का पानी निकाल कर हम इसे एक बोल में डाल देंगे। ये देखिए, मैंने यहाँ पर एक बोल में उबले हुए चने निकाल के रख लिए हैं। इसे भूनने के लिए हमें चाहिए एक प्याज, यहाँ पे मैंने इसे काट लिया है, 2 लाल मिर्च, 1 चम्मच कश्मीरी मिर्च पाउडर और नमक स्वाद अनुसार। एक कढ़ाई को हम गैस पे लगा देंगे और उसे अच्छी तरह से गर्म कर लेंगे। इसमें मैं सरसों का तेल डाल रही हूँ। सरसों के तेल को ज़्यादा हमें नहीं डालना है। इसमें डाल देते हैं लाल मिर्च। उसके बाद हम इसमें डालेंगे कटा हुआ प्याज। ध्यान रहे फ्रेंड्स, प्याज को हमें बहुत ज़्यादा गोल्डन ब्राउन नहीं करना है। हमें प्याज को 1 मिनट तक भून लेना है। उसके बाद हम इसमें डालेंगे उबला हुआ channa, 1 चम्मच Kashmiri Lal mirch और नमक स्वाद अनुसार। इसे हमें 5 मिनट तक लो मीडियम फ्लेम में इसी तरह से भूनना है। यहाँ channa हमारा बहुत अच्छी तरह से भुन चुका है और ये बिल्कुल रेडी टू सर्व है। फ्रेंड्स, आप इसे गरम चाय के साथ शाम के नाश्ते में खा सकते हैं और ये खाने में बहुत ही मज़ेदार लगता है।